दोस्तों, अदरक का इस्तेमाल अक्सर हम लोग चाय बनाने में करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि अदरक का इस्तेमाल अगर आप अपनी त्वचा पर करती हैं तो ये आपकी त्वचा को बहुत ही ज़्यादा ब्राइट बनाएगा, इतना ज़्यादा खूबसूरत और ग्लोइंग बनाएगा कि आपको पार्लर जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। दरअसल दोस्तों अदरक हमारी त्वचा को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाने में मदद करता है। जैसे कि अगर आपके चेहरे पर रिंकल्स आ गई हैं, झुर्रियाँ काफ़ी निकलने लगी हैं, कई तरह के दाग धब्बे हैं, पुराने से पुराने दाग धब्बे, काफ़ी खुजली की शिकायत है, आपकी स्किन पर काफ़ी मुहासे समझ मुहासे पैदा होने लगे हैं, तो मेरी इस वीडियो को पूरा देखिए। मैं हर समस्या के लिए आपके साथ इस वीडियो में अदरक का इस्तेमाल करना सिखाऊंगी कि आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं अपनी त्वचा को बहुत ही खूबसूरत बनाने के लिए। तो मेरे इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ गई हैं, समय से पहले आपकी त्वचा काफ़ी बुज़ुर्गों जैसी दिखने लगी है, काफ़ी डल हो गई है, तो ये आपकी त्वचा पर बढ़ती हुई उम्र के लक्षणों को कम करेगा। और दूसरा ये कि आपके शरीर में कोलेजन के उत्पादन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से शरीर, अगर आपके चेहरे पर झुर्रियाँ हैं, फाइन लाइन्स है, तो ये उनको कम करता है। तो दोस्तों झुर्रियों से छुटकारा पाने के लिए सबसे बेस्ट जो पैक है वो ये है कि आप सबसे पहले एक छोटा सा छोटा सा टुकड़ा अदरक का लीजिए और इसे कद्दूकस करके आप इसका जूस निकाल लीजिए। अगर आपके पास अदरक का सूखा पाउडर है तो आप इसका सूखा पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर लगभग एक बड़ा चम्मच अदरक का रस लूँगी और हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच शहद और इसमें ऐड कीजिए आप एक चम्मच चंदन पाउडर और हम यहाँ ऐड करेंगे एक चम्मच नींबू का रस। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एकदम दोस्तों इसका पतला सा पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार है। अब आप अपने चेहरे को अच्छे से पानी की मदद से वॉश कर लीजिए और इसे अपने पूरे फेस और अपनी गर्दन पर इसे अप्लाई कीजिए। इसे लगभग 20 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ दीजिए और 20 मिनट बाद दोस्तों आप अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए नॉर्मल पानी से। ये आपकी त्वचा को काफ़ी टाइट बनाएगा, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा। दोस्तों इसे इसे अप्लाई करने से आपकी स्किन काफ़ी टाइट बनती है, काफ़ी जो है रिंकल्स कम हो जाते हैं, आपकी स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिसकी वजह से चेहरे पर काफ़ी अच्छा निखार आता है और जो पिंपल्स वहाँ से एक्ने की समस्या है वो बिल्कुल दूर हो जाती है। दोस्तों अगर आपके फेस पर काफ़ी ज़्यादा दाने निकलने लगे हैं, काफ़ी मुहासे की समस्या है, तो ये उसको दूर करता है, क्योंकि अदरक में एंटीसेप्टिक और एंटी और क्लींजिंग गुण पाए जाते हैं, जो कि आपकी स्किन को एकदम क्लीन करता है और इसमें एंटी ऑक्सी और दोस्तों इसमें अदरक में एंटीसेप्टिक और क्लींजिंग एजेंट होते हैं जो त्वचा को दाने और मुहासे की समस्या से राहत दिलाता है। इसके अलावा अदरक उन बैक्टीरिया को भी खत्म करने में मदद करता है जो मुहासे और दाने का कारण बनते हैं। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट और जिंक होता है जो कि त्वचा की जलन को कम करता है। अगर आपके फेस पर काफ़ी जलन हो रही है तो ऐसे में आप अदरक की फेस पैक का इस्तेमाल कर सकती हैं, जो मैंने अभी आपको बताया है इसका।
इसके अलावा आप चाहें तो आप त्वचा अगर आपको जलन हो रही है या पिंपल्स हैं, आप फेस पैक नहीं बना सकती हैं तो आप डायरेक्टली अदरक का टुकड़ा करके इसे अपने फेस पर, अपने जहाँ भी आपको दाग धब्बे हैं या आपको खुजली हो रही है, आपकी स्किन पर मुहासे निकल रहा है, तो उस जगह पर आप इसे हल्के हल्के हाथों से रब कर सकती हैं, या आप इसका जूस निकाल कर डायरेक्टली इसमें थोड़ा सा आप इसमें रोज़ वाटर ऐड करके आप इसे अपने फेस पर अप्लाई कर सकती हैं, तो इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों अदरक में एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन, जिंक और विटामिन जैसे कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपकी त्वचा को पर्याप्त मात्रा में पोषण प्रदान करता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर मान लीजिए आपके फेस काफ़ी डल हो गया है, आपकी स्किन काफ़ी बेजान सी और बहुत ज़्यादा रूखी सूखी दिखने लगी है, तो ऐसे में आप अदरक का इस्तेमाल कीजिए। अदरक में काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो त्वचा को सूरज की हानिकारक किरणों से बचाने में मदद करता है। इसके अलावा इसमें विटामिन और मिनरल भी होते हैं जो आपकी त्वचा को काले होने से रोकता है और कॉम्प्लेक्शन को बढ़ाता है। तो दोस्तों और इसके अलावा आप अपनी स्किन को एकदम चमकदार और बहुत ज़्यादा ब्राइट बनाने के लिए अदरक को आप टोनर की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छे टोनर की तरह काम करेगा। तो इसके लिए आप अदरक का रस निकाल लीजिए और उसमें आप दो चम्मच नींबू का रस मिलाकर और एक चम्मच शहद मिलाकर इसको अच्छे से मिक्स करके आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखिए। फ्रीज़ में रख दीजिए आप इसको। और इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है, एक कॉटन पैड लीजिए और उस पर इस टोनर को लेकर अपने चेहरे पर 20 मिनट के लिए लगाइए और उसके बाद ठंडे पानी से धो लीजिए। दोस्तों आप चाहें तो आप इसे रात भर के लिए भी अपने चेहरे पर छोड़ सकती हैं और सुबह उठकर आप इसे वॉश कर सकती हैं। तो इससे भी आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके चेहरे पर जो भी दाग धब्बे हैं, मुहासे हो गए हैं, बहुत ज़्यादा खुजली की शिकायत है, तो उसको बिल्कुल दूर करेगा, सनटेन को जड़ से ख़त्म कर देगा, आपकी स्किन को एकदम ब्राइट, मक्खन से मुलायम, बहुत ही ज़्यादा गोरी और चमकदार बनाने में आपकी हेल्प करेगा। दोस्तों गोरी का मतलब ये नहीं है कि आपको एकदम वाइट कर देगा। यहाँ आप इनका इस्तेमाल करके आप अपने स्किन टोन को स्किन टोन को टू शेड्स तक आप काफ़ी जो है इम्प्रूव कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इतनी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।